नमस्कार। चीन ने की थी उन्नीस सौ बासठ दोहराने की कोशिश, लेकिन भारत ने नहीं खोई एक इंच भी जमीन, Lok Sabha में बोले गृह मंत्री Amit Shah. भारत चीन के बीच अप्रैल मई 2020 के आखिर में झड़प शुरू हुई थी, जिसके बाद 15 जून की रात्रि में गलवान घाटी में दोनों देशों की सेना के जवानों में खूनी झड़प हुई थी। भारत चीन सीमा विवाद पर गृह मंत्री Amit Shah ने शनिवार 10 फरवरी को Lok Sabha में कहा कि मई 2020 से पूर्वी लद्दाख में वास्तविक नियंत्रण रेखा LAC पर सीमा विवाद चल रहा है। बावजूद इसके भारत ने सैन्य गतिरोध के दौरान किसी भी क्षेत्र को नहीं खोया है। समाचार एजेंसी पीटीआई के अनुसार गृह मंत्री शाह ने Lok Sabha में कहा, चीन ने वही करने का प्रयास किया है जो कि उसने उन्नीस सौ बासठ में किया था। उन्होंने केंद्र सरकार के दृढ़ संकल्प की बात को दोहराते हुए कहा कि भारत ने अपनी एक इंच जमीन को भी नहीं खोया है। गृह मंत्री Amit Shah ने सदन में इस बात को भी मजबूती के साथ रखा कि संकट की शुरुआत के समय से ही भारत कहता आ रहा है कि उसने चीन को कोई जमीन नहीं दी है। हालांकि विपक्ष के नेता, खास तौर पर कांग्रेस के Rahul Gandhi, चीन को भारतीय क्षेत्र का अधिग्रहण करने देने के आरोप लगाकर केंद्र पर हमला बोलते रहे हैं। भारत चीन के बीच हुई झड़प के शुरुआती दिनों में चीन ने अपने किसी सैनिक के हताहत होने की संख्या का कोई खुलासा नहीं किया था। वहीं आधिकारिक तौर पर उसने फरवरी 2021 में माना कि उसके चार सैनिकों की मौत हुई थी, जबकि एक जवान घायल भी हुआ था। दूसरी तरफ यह भी माना जाता है कि इस संघर्ष में चीनी सैनिकों के हताहत होने की वास्तविक संख्या कहीं अधिक है। नई दिल्ली का कहना है कि विवादित सीमा पर शांति कायम करने के लिए संघर्ष वाली सभी जगहों से चीनी सैनिकों की पूरी तरह से वापसी होना जरूरी है। भारत चीन के बीच अप्रैल मई 2020 के आखिर में झड़प शुरू हुई थी, जिसके बाद 15 जून की रात्रि में गलवान घाटी में दोनों देशों की सेना के जवानों में खूनी झड़प हुई। इस झड़प में भारत और चीन दोनों ही पक्ष के सैनिक हताहत हुए थे। करीब 40 वर्षों से अधिक समय में यह पहली बार हुआ था जब LAC पर झड़प के चलते किसी सैनिक की मौत हुई। इस कार्रवाई में कम से कम 20 भारतीय सैनिक वीरगति को प्राप्त हो गए थे। आज के इस अंक में बस इतना ही। आपसे अनुरोध है कि आप मेरे इस चैनल से जुड़े रहिए और इसे सब्सक्राइब भी कर लीजिए। जय हिंद।